मेरी बेटी अंधी थी और मेरे पती उसकी शादी नहीं करना चाहते थे क्योंकि बेटी के अंधे होने की वज़ा से वो चाहते थे कि वो हमारे पास ही रहे लेकिन एक दिन मैंने एक अच्छा रिष्टा देख कर उसकी शादी कर दी जब भी बेटी से बात होती थी तो हम उसको कहते थे कि हमें अब तुमसे मिलने का बहुत मन कर रहा है पर वो फोन पर अक्सर कहती थी कि मा मैं यहां बहुत खुश हो आपको आनी की ज़ुरत नहीं है आप और पापा मेरी बिलकुल फिकर मत कीजे बेटी की शादी को लगबख छे महीने गुजर गए तो एक दिन मैं और मेरे पती अपनी बेटी के घर चले गए मेरे बेटी का नाम नैना था नैना के घर पहुँचने के बाद जब दर्वाजा खुला तो मेरे पती तो चौंक गए और अंदर जाने के बाद जब मैंने बेटी से दमात के बारे में पूछा तो वो कहने लगी कि उन्होंने ही तो दर्वाजा खुला था मैं तो मानो चकर खा के गिरते गिरते बची समझ ही नहीं आ रहा था कि नैना क्या बोल रही थी मेरे पती ने गुसे में मैं लगबग 6 महिने बाद अपनी बेटी नैना के ससुराल जाने वाली थी आज से पहले जब भी उससे बात हुआ करती थी तो फोन पर ही होती थी पर मैं हर उस नैना से फोन पर ज़रूर बात करती थी और वो भी मुझे हमेशा ही खुश दिखाई दिती थी उसकी खुशे से भरी आवाज सुनकर मेरा दिल खुश हो जाया करता था उसकी आवाज में एक अलग सी खनक आ गई थी और हमेशा ही अपने पती से कहती थी कि देखो आप हमेशा कहते थे कि मैं अपनी बेटी की शादी कभी नहीं करूँगा उसे हमेशा अपने पास रखुँगा क्योंकि वो अंदी है पर देखो जरा वो कितनी खुश है अपने पती के साथ उसके जिंदगी तो खुशियों से भर चुकी है अब बस यही प्रातना करती हूँ कि मेरा भगवान मेरी बच्ची को हमेशा खुश रखे मेरे पती भी गहरी सांस लेकर रह जाते वो कहते थे कि लता मैं तो समझ रहा था कि हमारी बच्ची देख नहीं सकती तो शादी की बाद ससुराल के काम का आज में कैसे हाथ बटा पाएगी मुझे कहा पता था कि उसे इतना अच्छा ससुराल मिलेगा जो मेरी बेटी का इतना जादा खयाल रखेंगे और उसे इतना प्यार देंगे लोगों के बड़े-बड़े महलों में रहने वाली बच्ची इतनी खुश नहीं है जितनी हमारी बच्ची आँखों के रोशनी ना होनी के बावजूद खुश है नैना दूसरे शहर में रहती थी और यहां से वो लगबग साथ घिटे की दूरी पर था इसलिए बेटी से मिलने हमेशा तो नहीं जा सकते थे एक दिन मैंने सपने में देखा कि मेरी बच्ची परिशान बैटी रो रही है और उसका पती भी उसे लेड जगड रहा है मेरी बच्ची रो रोकर परिशान हो रही है और बार बार अपने माबाप को आवास दे रही है गबराहर से आधी रात को ही मेरी नींद खुल गई पती ने पूछा कि क्या हुआ तो मैंने उन्हें सब बताया ये सपना देखने के बाद तो मुझसे रहा ही नहीं गया और उसी समय मैंने अपने पती से कहा कि मुझे कल ही मेरी बेटी के पास लेकर जाओ ना जाने क्यों मुझे ये सब इतना भयानक सपना आया मैं अगले ही दिन अपनी पती को साथ लेकर नैना के यहां जाने लगी हम नैना की घर के बाहर पहुँचे अंदर जाने की हिम्मत नहीं हो रही थी बाहर खड़े ही सोच रहे थी कि बिना बताया आ गए है पता नहीं नैना के ससुराल वाले क्या कहेंगे पर मैं भी क्या करूँ मेरा मन मानी नहीं रहा था हिम्मत कर दर्वाजा खटखटाया तो दर्वाजा एक अधेर उम्र के इंसान ने खोला था जो कि मेरी बेटी नैना का ससुर था जैसे ही उसने दर्वाजा खोला तो हमारे चहरे पर मुस्कुराहट थी पर ना जाने क्यों नैना के ससुर के चहरे पर जरा सी भी मुस्कुराहट नहीं थी हमें वहाँ खड़े देखकर उनके चहरे पर अजीब सी परिशानी आ गई थी जैसे उनको हमारा यहां आना बिल्कुल भी पसंद ना आया हो मैंने एक नजर नैना के ससुर को देखा उसके चेहरे की हवाईयां पूरी तरह उसे ओड़ चुकी थी हमारे दिल में खत्रे की घंटियां बजने लगी हम अपनी बेटी से मिलने के लिए घर के अंदर दाखिल हुए जैसे ही घर में दाखिल हुए तो हमारी बेटी नैना अपने कमरे में बैटी थी जिसके पास कई तरह के फल काटकर रखी हुए थे और वो बिलकुल महरानियों की तरह एसी वाले कमरे में बैटी हुई फल खा रही थी हमारे कदमों की आहट तो नैना बच्पन से ही पहचान लेती थी जैसे ही माँ बाप की कदमों की आहट उसके कानों तक पहुँची वो चहगने लगी फटाफट उट खड़ी हुई और कहने लगी माँ पापा क्या आप दोनों आए हैं इतना कहकर वो आगे बढ़ी और हम दोनों ने अपनी बच्ची को अपने सीने से लगा लिया मैं तो अपनी बच्ची नैना से लपट कर रोने लगी उसे चूमने लगी हमने जैसा सोचा था वैसा कुछ भी नहीं था मैं तो बिना मतलब ही इतना घबरा रही थी उसी समय नैना के ससुर भी वहीं कबरे में आ गए और कहने लगे आप लोग आराम से बैठे, मैं आपके लिए ठंडा पानी मंगवाता हूँ हम अपनी बेटी के पास बैठे ही थे कि मैंने नैना से कहा कि बेटा दमाज जी कहा है, वो कहीं दिखाई नहीं दे रहे ये सुनकर नैना कहने लगी, मा ये क्या कह रही हो, मेरे पती तो यहीं है नैना के हाथ एक तरफ इशारा कर रहे थे जब हमने नैना के हाथों की तरफ देखा, तो हमारी तो रूह काप गई क्योंकि नैना की आवाज आ रही थी कि मा, मा प्यास लगी है गलब बहुत सूख रहा है, मैं बहुत गहरी नींद में थी जब बेटी की आवाज से मैं उठ बैटी एक नजर बेटी की तरफ देखा तो सामने पलंग पर बैटी हुई हवा में हाथ लहरा रही थी नैना मेरे पलंग को ढून रही थी नैना को देखकर मैंने गहरी सांस लिया और उठकर पानी का ग्लास नैना को अपने हाथों से पिलाने लगी मुझे हर बार अपनी बेटी नैना की हालत को देखकर बहुत दर्द होता था पर साथ ही साथ उसके चांद से चेहरे को देखकर गुरूर भी होता था अगर कोई भी मेरी बेटी को देख लेता, तो दूसरी बार नज़र उठा कर जरूर देखा करता था. आखी नैना थी ही इतनी सुन्दर? मगर जब किसी को पता चला कि मेरी बेटी अंधी है, तो वो काणो काण हमारे बार में बात बनाने लगता था. लोग काना फुसी करते थे कि यकीनन ये माबाप की किसी बड़े पाप की सजा होगी जो इतनी सुन्दर बच्ची पैदा होई और वो भी अंधी वना दुनिया में इतने हसीन लोग बहुत कम ही देखे जाते हैं जब मैं अपनी बच्ची को यूँ छुप चाप एक जगा बैटे हुए देखती थी तो मेरा दिल टूट जाता था मेरी तो तम्मना थी कि मेरी बेटी इस रंगों से भरी रंग बिरंगी दुनिया देखी अपने माबाप को पहचान सके मगर उसने तो सिर्फ अपने हाथों से ही हमारे चेहरे के नक्षे को पहचान रखा था वो चीजों को सुनकर और महसूस करके अपने दिल के जरिये महसूस करती थी थोड़ा बहुत चलफिर सकती थी वो और आखे ना होनी के वज़ा से तकलीफ तो रहती ही थी नैना हमारे परिवार से ही बस हमें पहचान सकती थी मैंने नैना को पानी बिलाया और एक गहरी नजर अपने सोते हुए पती पर डाली जो दिन भर काम करके ठक कर आये अपने बिस्तर पर लेटे थे नैना तो हमें हमारी जान से भी जादा प्यारी थी दुनिया वाले चाहे इसके बारे में जो भी सोचे पर हमारी तो जान हमारी इस बेटी में बसा करती थी बेटी जवान हुई तो मेरे दिल में अजीब से खयाल आने लगे मैं अपनी इस अंधी बेटी नैना में भी गुण तलाश करने लगी थी आखिर अपना बच्चा तो हमेशा ही सबको प्यारा और सर्वगुण संपने रगता है न मुझे भी मेरी नैना इतनी ही प्यारी लगी थी जब भी गाओं में किसी भी लड़की की शादी की खबर सुनती तो मेरा भी दिल यही कहता कि मैं भी अपनी बेटी की शादी करूँ यह सर्फ देख नहीं सकती मगर घर को बहुत अच्छे से संभाल लिया करती थी मैं घर में बैठी हुई यही सोच रही थी कि मेरे पती अपने काम से घर वापस आए नैना अकसर अपने पापा के कदमों की आहट को सुनते ही सबसे पहले किचन में जाती थी और वहाँ से एक ग्लास पानी लेकर अपने पापा को देने के लिए आती थी उसे ये सब काम करने में किसी तरह की कोई तकलीफ नहीं होती थी नैना उस दिन में फॉरन उठी और दिवार का साहरा लेते हुए किचन में चली गए वहीं पर वाटर कूलर रखा था नैना ने पानी भरा और गिलास लिए पापा के पास आ गई कहने लगी पापा लीजिए पानी पी लीजिए बहुत ठक गए होंगे ऐसा कहकर वो पापा के पास वहीं गुटनों के बल बैट कर उनके पैर दबाते हुए पैर उसे जूते उतारने लगी कि पापा आप यहीं लेट जाओ मैं आपके पैर दबा देती हूँ मेरे पती ने जब नैना के मुँसे ये सब सुना तो वो हमेशा की तरह मुस्कुरा कर उसके सर को चूम लिया और आशिरवाद देते हुए कहने लगी नहीं मेरी बच्ची तुम यहां मेरे पास बैटो और बताओ आज माने तुम्हें डाटा तो नहीं क्या तुमसे ज़ादा काम तो नहीं करवाया मैं अभी तुमारी मा की खबर लिता हूँ तो नैना मुस्कुरा कर कहने लगी कि नहीं नहीं मान तो मेरा बहुत ख्याल रखती है मुझसे कोई काम नहीं कराती अगर उन्होंने मुझे तंग किया तो मैं आपको जरूर बताओंगी उस दिन जब नैना अपने कमरे में चली गई तो मैंने अपने पती से कहा कि हमारी बेटी अब जवान हो चुकी है क्यों न हम उसकी शादी करवा दे मेरी ये बात सुन मेरे पती मुझे देखने लगे ऐसा लगता था जैसे मैंने कोई बहुत अजीब सी बात कह दी हो जिसका किसी ने भी सोचा ना हो कहने लगे तुम पागल तो नहीं हो गई ये कैसी बाते कर रही हो तुम क्या तुम नैना की स्थिदी के बारे में नहीं जानती नैना देख नहीं सकती ऐसे में हम उसकी शादी कैसे करेंगे ससुराल में क्या होता है क्या तुम नहीं जानती कैसे संभालेगी वो वहाँ सब कुछ ऐसे कहकर मेरे पती ने मुझे चुप करवा दिया और कहने लगे कि मुझे इस चीज को लेकर कोई भी बात नहीं करनी ये मेरी बच्ची के फ्यूचर का सवाल है यहां तो वो अपने माबाप के घर में रहती है इसे हर तरह की आजादी है हमें पता है कि अपनी बेटी को कैसे हैंडल करना है जबकि वहीं अगर वो ब्या कर अपने घर चली जाएगी तो फिर क्या होगा तुम जानती हो शादी के बात पती के काम के साथ-साथ उसकी जिम्मेदारिया, साससुर और ननद बाकी दूसरे रिष्टे गिस तब वो कैसे संभालेगी हमारे घर की तो वो हर एक चीज पता है मेरे पती ऐसी बाते करके मुझे चुप करवा चुके थे जबकि मैं यही सोचकर परिशान हो रही थी कि आकिर मेरी बच्ची आगे के जिन्दगी कैसे गुजारेगी मैं हम बहुत दूर का सोचा करती थी दिमाग में कई तरह के खयाल आने लगे थी रात को अगर कच्ची नीन से आँख खुल जाती तो मैं यही सोचती रहती कि जब इस दुनिया में मैं और मेरे पती हम दोनों ही नहीं रहेंगे तब मेरी बेटी कहां जाएगी आस पर उसके लोग उसका मजाक उड़ाया करते थे क्योंकि वो अंधी थी एक दो आउरतों ने तो ये तक कह दिया था कि ऐसी आउलाद पैदा होने से पहले ही मर जानी चाहिए क्योंकि जब ये बड़ी होगी तो सो तरह की परिशानी होगी कभी कवार लोगों की बाते मुझे परिशान जरूर करती थी लेकिन उसके बाद जब भी मैं अपनी बच्ची का चेहरा देखती थी तो मुझे उस पर बहुत प्यार आता था मैं यही प्रातना करती कि यही भगवान कोई अच्छा सा रिष्टा मेरी बेटी के लिए भीज़ दो कोई ऐसा राजकुमार जो मेरी बेटी को समझे और उसका ध्यान रखे जो मेरी बेटी को अपने घर ले जाए मेरी बेटी दिखने में सुन्दर थी उसका वहवार भी बहुत अच्छा था अगर घर का अंदाजा नैना को हो जाता तो वो हर काम बड़े ही अच्छे तरीके से कर लिया करती थी एक दिन रिष्टे वाली हमारे घर आई और कहने लगी कि मेरी पास एक बहुत अच्छा रिष्टा है जो तुम्हारी बेटी को समझेगा उसे बस एक सुन्दर और सुशील लड़की चाहिए तुम्हारी बेटी जवान है और खुबसूरत भी क्या मैं तुम्हारी बेटी का रिष्टा उनसे करवा दू मैं तो घर में बैटी अपनी घर का काम कर रही थी अचानक से रिष्टे वाली की बात सुनकर हैरत में पड़ गई मैं रहे छूटते ही उससे कहा कि आपका दिमाग तो ठीक है आपको पता नहीं मेरी बेटी अंदी है उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता हम उसकी शादी नहीं करना चाहते तो रिष्टे वाली कहने लगी कि ये सब कुछ मैं पहले से जानती हूँ और मैंने उनको भी बताया है वो लोग कह रहे हैं कि उन्हें इस बात से कोई परिशानी नहीं है वो खाते पीते घर का लड़का है और इकलाता भी है तुमारी बेटी को खुश रखेगा मैंने जब उन लड़के वालों की तारीफ सुनी तो खुश हो गई और दिल में एक बार फिर की उमीद जागने लगी कि मैं अपनी बच्ची की शादी इसी घर में करवा दू उन्हें मेरी बेटी के अंधेपन से कोई परिशानी नहीं थी वो लोग अमीर थे और उनके घर नौकर भी थे मेरी बेटी के वहवार और अच्छे आच्रण के वज़ह से इसे अपनाना चाहते थे मगर एक बात समझ नहीं आई थी कि इन लोगों को मेरी बेटी का पता कैसे चला था जैसे ही रात हुई तो मैंने ये बात अपने पती से की मेरी बात को सुनकर मेरे पती नाराज हो गए और वो कहने लगे कि क्यों अपनी नैना की जिंदगी नर्क बनाना चाहती हो मैं बिल्कुल उसकी शादी किसे से नहीं कराना चाहता ये सुनकर तो मैं भी परिशान हो चुकी थी पती को बहुत समझाया मगर वो नहीं माने अगले ही दिन मेरे कहने पर लड़के वाले हमारे घर आए उस समय मेरे पती घर पर ही थे वो लोग बड़े ही अच्छे वहवार के थे उन्होंने जब मेरी बेटी को देखा तो मेरी बेटी को सीने से लगा लिया और कहने लगे ये तो बस अब हमारी ही बहु बनेगी मेरा पती हडबड़ा कर उनकी तरफ देखने लगा और कहने लगा मैं माफी चाहता हूँ पर हमारी बेटी अंधी है और हम नहीं चाहते कि उसकी शादी करें शादी के बाद एक लड़की पर कई तरह की जिम्मेदारियां आ जाती है और ये वो जिम्मेदारी नहीं निभा सकती वो लोग कहने लगे कि ये सब कुछ आप हम पर छोड़ दे वो पहली बार हमारे घर में आये तो कई फल और शगुन की थाल लेकर आये थे उन्होंने नैना के हाथ में 20,000 शगुन भी रखा था कुछ दिन बाद फिर आये तो एक बार फिर मेरी बेटी के लिए बहुत सारे उपहार लेकर आये ये सब कुछ देखकर मैं और पती बिगलते जा रहे थे अब हमें यकीन सा होने लगा था कि हमारी बेटी उस घर में खुश रहेगी वो लोग हमारी बेटी से सचमच दिलचस्पी रखते थे वो औरत उनके पती बड़े अच्छे वहवार के थे और हमारी बेटी से बहुत प्यार से पेश आते थे वही उनका लड़का भी हमें बहुत भाया था मैं तो बिलकुल इस रिष्टे को लेकर राजी हो चुकी थी बगर मेरी पती नहीं माने थे उन्होंने इस रिष्टे पर राजी होने में तीन महिने से जादा का समय लगा दिया था मेरी बेटी का रिष्टा तै हो गया और अब हम उसकी शादी की तैयारी करने लगे मेरी बेटी नैना भी इस रिष्टे को लेकर बहुत खुश थी उसने लड़की को देखा तो नहीं था लेकिन अपनी मन की आँखों से वो सब कुछ भाप रही थी और वो खुश थी लड़की को अपने घर ले जाकर होती है उनका घर हमारे घर से काफी दूर था अब क्योंकि यह सफर भी रंबा था चार घंटे बादी हम वहां पहुंसते यह सुनकर हम थोड़ा सोच में पढ़ चुके थे कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है ऐसा रिवास तो हम पहली बार ही सु अब दूब कर देंगे इस बात पर सबकुश तै हो गया और उस दिन हमारी बेटी हमा आरी घर से विदा होकर उन लोगों के साथ चली गई हम लोगों को दहीच का सामान लेकर अगले सुबह ही वहां जाना था अगले दिन जब हम गाड़ी से सामान रखकर अपनी बेटी में जब तक वहाँ पहुचे तो मेरे पैरों के नीचे से तो जमीन ही निकल चुकी थी क्योंकि मेरी बेटी की शादी हो चुकी थी वो बिल्कुम दुलहन बनी बैटी हुई थी आसपास कई महमान इखटा थे मेरी बेटी का पती उसके दाइन तरफ खड़ा मुस्कुरा रहा था जबकि उसका ससुर उसकी साथ साथ में बैटे हुए फोटो खिचवा रही थे हमें देखकर वो लोग आए और माफी मांगते हुए कहने लगे कि आपने आने में बहुत देर कर दी थी इसलिए हमने शादी करवा दी कोईकि पंडेट जी को भी कहीं और शादी कराने के लिए जाना था और मुरत भी निकल रहा था हमारी बेटी की शादी हो चुकी थी हमें और क्या चाहिए था हमारे चहरे पर मुस्कराहट सी पैल गई और बेटी को आश्रवात देने लगे वो घर बिलकुल एक महल जैसा था और हम खुश थे कि हमारी बच्ची यहाँ पर राज करेगी ये शादी उनकी रितिरिवास के मताबिक ही हुई थी हम एक दन तक वही रहे और फिर अपने बच्चों को दुबारा आने का वादा कर वापस अपने घर चले आए हम दोनों पती-पत्नी के कंदों से तो जैसे एक भारी बोज उतर चुका था आज नैना के बिना ये घर बहुत सूना-सूना सा लग रहा था घर आये तो अकसर नैना को फोन करके पूस्ते रहते थे कि वो कहती पूस्ते रहते तो वो अकसर कहती थी कि वो वहाँ बहुत खुश है यहाँ पर सभी लोग बहुत अच्छे हैं मेरा बहुत खयाल रखते हैं कभी किसी ने मेरे सामने उची आवाज में बात तक नहीं की, ये मुझे बिलकुल आप दोनों जैसा ही प्यार देते हैं, और मेरे पती भी बहुत अच्छे हैं, अपनी बेटी के मुँसे ये सुनती तो दिल को सुकून आ जाता, मेरे पती भी अपने काम में व्यस्त हो गए औ और मैं भी घर के कामकाज में बिजी रहने लगी, ऐसे ही जिन्दगी गुजरती रही और फिर काफी समय निकल गया, मैं बेटी से अकसर कहती थी कि कि किसे दिन हमारे यहां का चक्कर लगाओ तो वो कहती कि मा यहां पर उनके रिश्दार हमसे मिलने के लिए आते रहते हैं, बहुत लोगों के यहां हमें दावत के लिए जाना होता है, इसलिए हम अभी नहीं आ सकते, तो मजमूरन मुझे भी चुप रहना पड़ता, बेटी से ना मिलने का दुख तो था ही, पर साथी खुशी भी थी कि वो अपने ससुराल में बहुत खुश है, अब कुस दिनों से मुझे रात को अजीबो गरीब सपने आ रही थे, जैसे मेरी नैना रो रही हो, किसी मुसीबत में हो, कभी सपने में उसे कोई साप आकर डस जाता है, तो कभी वो किसी गहरे कुए में गिरती चली जा रही होती, मैं चाहकर भी अपनी बच्ची को ना बचा पाती, एक बार तो हदी हो गई, मैं अपने बच्चों को खुद अपने हाथों से कुए में धकेल रही थी, ये सपना मुझे बेचैन कर चुका था, उस दिन बेटी को कॉल की और बोली कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, मेरा तुमसे मिलने का बहुत मन कर रहा है, बहुत दिन हो गए तु यहां बहुत खुश हूँ, खुशी तो जैसे उसके शब्दों से ही जायर हो रही थी, कहने लगी कि आपको यहां पर आने की ज़ौरत नहीं है, मैं बहुत खुश हूँ, बहुत जल्दी आपसे मिलने आऊंगी। एक दिन मैं यूही बैठे रोने लगी, क्योंकि बेटी की याद तो जैसे मेरा दिल को चीर रही थी, पती भी मेरे साथ ही उदास हो गए थे, उन्होंने मुझे गले लगा कर कहा कि हम कल ही दूसरे शहर नैना से मिलने जाएंगे। मगर उनके चहरे पर तो अजीब सी परिशानी और बेचैनी आ गई थी। उसका रंग पल भर में ही फीका पड़ चुका था, वो डरे हुए चहरे के साथ हमारे तरफ देखने लगे। लटखडाती हुई जबान के साथ उन्होंने हमें अंदर आने के लिए कहा। हम घर के अंदर दाखिल हुए तो हमारी नैना अपने कमरे में बैटी आराम कर रही थी। नैना ने हमारे कदमों के आहट सुनी तो फौर रोट कर हमारे सीने से लग गए और खुशी के मारे रोने लगी। मैं भी अपनी बेटी को चूमने लगी और बोली कि बहुत याद आ रही थी इसलिए ऐसे अर्चानक चले आए। इस वक्त घर में नैना और उसके ससुर के अलावा और कोई दिखाई नहीं दे रहा था। हम वहाँ पर कुछ दिर बैटे और फिर नैना से पूशन लगे उसके हाल चाल के बारे में। वो तो वाकरी बहुत खुश लग रही थी। ये देखकर हम दोनों के ही दिल को सुकून मिल गया। नैना के ससुर वहीं कमरे में बैठे थे। हमें बैठे हुए काफी देड हो गई तो मैंने नैना से कहा कि दमार जी कहा है। अभी तक घर नहीं आए। तो बेटी कहने लगी कि क्या बात कर रही हो मा, मेरे पती तो यहीं सामने बैठे हैं, जो आप से बात कर रही है। मेरे तो सर पर जैसे पहार तूट गया कि नैना ये सब क्या बूर रही थी क्योंकि सामने तो बेटी के ससुर जी बैठे थे मैंने नैना से कहा कि ये क्या कह रही हो नैना तुम्हारा पती तो यहां कहीं नहीं है ये तो तुम्हारे ससुर है मेरी बेटी फॉरन उठ खड़ी हुई कहने लगी कि नहीं मा मैं तो ये अपने पती के साथ इस घर में अकेली ही रहती हूँ मेरे पती गुस्से में उठ खड़े हुए नैना की ससुर को कहने लगी कि क्या कह रही है आपका बेटा कहा है? हम तीनों ही हैरत में थे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि तभी वो इनसान जिसके उम्र 50 से 52 साल के आसपास की थी गलासाफ करते हुए जिजग के साथ कहने लगा कि आपकी बेटी नैना मेरी ही पत्नी है ये बात तो हम पर जैसे मानों पहाड बनकर तूटी थी मेरी पती बहुत गुस्से में आगे बढ़े और उस उनसान का कॉलर पकड़ कर कहने लगे कि ये क्या बकवास कर रहे हो मेरी बेटी के साथ इतने समय से तुम अकेले रह रहे हो बताओ तुम्हारा इरादा क्या है नैना की ससुर जी जाते हुए कहने लगे कि आप एक बार मेरी पूरी बात सुन लीजिए आगे वो कहने लगा कि नहीं ऐसा नहीं है दरसल मैं अपना घर बसाना चाहता था ये धन, दौलत मेरे पास बहुत थी मगर मैं अभी तक कुवारा था मैंने अपने भाई, सभी भाई, बहन की शादी अच्छी घरों में कर दी थी वो सभी दूसरे देश में जाकर बस गए जब मैंने शादी के बारे में सोचा तो कोई भी मुझसे शादी करने को तयार नहीं था क्योंकि मेरी उम्र हो चुकी थी इसलिए रिष्टेवाली से कहा कि जैसे भी करके मेरी शादी करवाओ उसने मुझे आपकी बेटी के बारे में बताया तो मैं शादी के लिए तयार हो गया मैंने नैना को देखा था वो बहुत ही प्यारी लगी थी मुझे पर मैं साथ ही साथ ये भी जानता था कि आप अपनी बेटी की शादी मुझ से एक इतनी उम्र के आदमी से कभी नहीं करवाएंगे इसलिए ये सारा प्लान मैंने बनाया और फिर शादी कर ली यही एक वज़ा थी कि शादी वाले दिन भी आप दोनों के आने से पहले ही मैंने नैना से शादी कर ली थी ताकि आप लोगों को पता ना चल सके कि आपके बेटी की शादी किस से हुई है ये खबर हम तीनों पर बिजली से बन कर टूटी थी मेरे पती तो गुस्ते से इस इंसान को मारने लगे नैना भी बहुत रो रही थी हमने उसी से मैं अपनी बच्ची को साथ लिया और घर वापस आ गए आज मुझे अपने उपर बहुत शर्म आ रही थी मैंने ये क्या कर दिया था अपनी बच्ची के साथ नैना के पापा तो चाहते ही नहीं थे कि हम उसके शादी करें लेकिन मैंने ही कुछ जादा सोच लिया था और अपने हाथो अपनी नैना के जिंदगी बरबाद कर दी आप में से वो लोग जो एक माँ हैं वो शायद इस बात को समझ पा रहे होंगे कि मेरी सोच गलत नहीं थी मैं भी तो अपनी बच्ची के अच्छाई के बारे में ही सोच रही थी कि जब हम दोनों नहीं रहेंगे तब उसका क्या होगा पर ना जाने ये क्या हो गया इसके बाद नैना का पती कई बार हमारे घर आया और माफी मागने लगा उसने नैना से कहा कि नैना तुम बताओ क्या मैंने एक बार भी तुमारे साथ उची आवाज में बात की क्या तुम पर हाथ उठाया तुम्हें तो मैंने अपने हाथ का छला बना कर रखा था तुम्हारी हर ख्वाइश पूरी करने की कोशिश की थी तुम्हें एसास ही ना होने दिया कि वो घर तुम्हारा नहीं है नैना भी दिल ही दिल अपने पती को पसंद करने लगी थी एक दिन नैना मुझसे कहने लगी कि मा, मैंने तो ना इनका चेहरा देख रखा है और ना ही इनका शरीर मैं तो बस वहवार और उनका मेरे साथ प्यार को देखकर इनसे प्यार करने लगी हूँ हमने जब देखा कि हमारी बेटी भी उस इनसान के साथ खुश है और वो भी हमारी बेटी का खयाल रखता है तो मजबूरन हमने अपनी बेटी को उस इनसान के साथ विदा कर दिया उस इनसान की महबत में कोई कमी नहीं थी वो हमारी बेटी को अपनी घर की इजद बना कर रखने लगा उसके बाद मेरी बेटी ने खुबसूरत से बच्चे को जन्म दिया उनकी जिन्दगी में खुशियां थी वो अपने पती के साथ बहुत खुश थी फिर हम कौन होते हैं नैनों को अपने पती से अलग करने वाले हम भी उसके खुशियों में ही खुश हो गए हां मगर शादी जैसा पवितर रिष्टा जूट और दोखी की बुनियाद पर नहीं रखा जाना चाहिए आज हमारी बेटी बहुत खुश है और उसकी खुशी ही हमारा जीवन है I hope आपको ये कहानी पसंद आई होगी अगर अच्छी लगे और चानल को प्रीज सब्सक्राइब कर दीजे लाइक कर दीजे और अपने प्यार इसे कमेंड नीचे ड्रॉप कर दीजे मिलों ये आप से नीच कहानी के साथ, तब तब के लिए बाबाई